हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। कई बार अध्यापकों के सामने एक समस्या आती है कि जब बच्चों का नाम कट जाता है तो उन्हें हम कैसे ubi portal से डीएक्टिवेट करें। तो आज हम जानेंगे किस प्रकार ये किया जा सकता है। तो सबसे पहले आपको गूगल पर केवी स्टाफ ubi login को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको पहले वाले ऑप्शन पर प्रेस करना है। जब आप इसे प्रेस कर देंगे तब आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। आपको यहाँ पर अपना लॉगिन आईडी, पासवर्ड और कैप्चा एंटर करना है। उसे एंटर करने के बाद आपको लॉगिन को प्रेस करना है। फिर आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। आपको स्टूडेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर आपको डीएक्टिवेट एक्टिवेट के ऑप्शन को क्लिक करना है। फिर आपको उस बच्चे का नाम यहाँ पर एंटर करना है जिसे आप डीएक्टिवेट या एक्टिवेट करना चाहते हैं। तो आप यहाँ पर एंटर करेंगे और इस वाले ऑप्शन को प्रेस करेंगे। जैसे मुझे वर्णिका नाम की बच्ची को डीएक्टिवेट करना है तो यहाँ पर अभी एक्टिवेट लिखा हुआ आ रहा है, है ना। तो हम इस एक्टिवेट लिखा हुआ आ रहा है, हम यहाँ डीएक्टिवेट के सामने जो ये बीन का एक आपको आइकन दिख रहा है, आपको यहाँ पर इसे प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर डीएक्टिवेट लिखा हुआ आ रहा है। इट मीन्स जो वर्णिका का अकाउंट है वो डीएक्टिवेट हो चुका है। अगर आप उसे एक्टिवेट करना चाहते हैं तो आप इस वाले सिंबल को क्लिक करेंगे।
थैंक यू मोनू भैया।
वेलकम छोटी छोटी हमारे चैनल पर सभी क्लासेस के वीडियोस भी उपलब्ध हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें।